नमस्कार दोस्तों, anoop study zone में आपका स्वागत है। आज है 30 अप्रैल और 30 अप्रैल को जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs होंगे उनको हम लोग एमसीक्यू के रूप में देखेंगे। तो चलिए बिना देर किए आज का यह सेशन स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में मारुति सुजुकी ने कम लागत वाले वेंटिलेटर का उत्पादन शुरू किया है? तो किया है उत्तर प्रदेश। किस राज्य ने? उत्तर प्रदेश ने। ऑटोमोबाइल दिग्गज मारुति सुजुकी ने कोविड 19 के खिलाफ लड़ाई में सरकार का सहयोग करने के लिए कम लागत वाले वेंटिलेटर विकसित किए हैं। यह उत्पादन उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर में किया जा रहा है, जहां पर कंपनी इन वेंटिलेटर का उत्पादन करने के लिए अगवा हेल्थ केयर स्टार्टअप की सहायता कर रही है। ठीक है, मारुति सुजुकी के इतने समय जो अध्यक्ष हैं वो है आरसी भार्गव और सीईओ है केनिची आयुकावा। ठीक है, और मारुति सुजुकी का मुख्यालय कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। हाल ही में जी ट्वेंटी समूह ने access to COVID nineteen tools accelerator accelerator पहल लॉन्च की। इसकी किस देश ने अध्यक्षता की है? इसकी अध्यक्षता की है सऊदी अरब। ठीक है, किस देश ने की है? सऊदी अरब में। जी ट्वेंटी समूह ने सऊदी अरब की अध्यक्षता में एक नई पहल access to COVID nineteen tools accelerator launch की है। ये नई पहल कार्रवाई के लिए तालमेल को बेहतर बनाने सहित सामूहिक भागीदारी के लिए अंतर्निर्भरता समस्या को सुलझाने के लिए सबको एकजुट करने के लिए और नए कोविड नाइन्टीन के उपचार और वैक्सीन को तैयार करने के लिए जो निवेश का मार्गदर्शन है उसको करने के लिए एक वैश्विक मंच के रूप में कार्य करेगी। साथ ही इसका उद्देश्य सभी सदस्यों को सभी संसाधनों की न्याय संगत पहुंच प्रदान करना है। ठीक है, अब जी जी ट्वेंटी के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। जी ट्वेंटी समूह क्या है? वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे के वित्तीय संकट के बाद यह निर्णय लिया गया कि दुनिया की प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं को एक मंच पर एकत्रित होना चाहिए। जी ट्वेंटी समूह की स्थापना 1999 में सात देशों ने मिलकर की थी। America, Canada, Britain, Germany, Japan, France और इटली। ठीक है, इन्हीं के नेतृत्व में उन्नीस सौ सत्तानवे में जी ट्वेंटी समूह की स्थापना की गई।
इस फोरम में भारत समेत इतने समय उन्नीस देश और यूरोपीय संघ भी शामिल है। जी ट्वेंटी समूह का उद्देश्य क्या है? वैश्विक आर्थिक स्थिरता, सतत आर्थिक समृद्धि हासिल करने हेतु सदस्यों के मध्य नीतिगत समन्वय स्थापित करना। जी ट्वेंटी का उद्देश्य वैश्विक वित्त को प्रबंधित करना था। संयुक्त राष्ट्र, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष तथा विश्व बैंक के स्टाफ जो होते हैं वो स्थायी होते हैं और इनके हेडक्वार्टर भी होते हैं, लेकिन जी ट्वेंटी का न तो स्थायी स्टाफ होता है और न ही हेडक्वार्टर और न ही इसका कोई स्टाफ होता है। ठीक है, यह एक फोरम मात्र है। जी ट्वेंटी समूह एक फोरम मात्र है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में जगन्नाथ विद्या दिवेना योजना किस राज्य ने आरंभ की? कौन सी योजना? जगन्नाथ विद्या दिवेना योजना ये की है आंध्र प्रदेश की सरकार ने। ठीक है, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने राज्य में जगन्नाथ विद्या दिवेना योजना का शुभारंभ किया है। इस योजना के तहत आगामी शैक्षणिक सत्र जो है दो, 2020 और 21 में शुल्क प्रतिपूर्ति महाविद्यालयों के खाते के बजाय विद्यार्थियों के अभिभावकों के खाते में डाली जाएगी। ठीक है, आंध्र प्रदेश के राज्यपाल कौन है इतने समय? इतने विश्वभूषण हरिचंदन, और मुख्यमंत्री हमने अभी बताया वाई एस जगनमोहन रेड्डी। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, निम्न में से ओजोन परत के बारे में क्या सत्य है? ओजोन परत आर्कटिक के ऊपर एक मिलियन वर्ग किलोमीटर में फैली सबसे बड़ा क्षेत्र जो है वो बंद हो गया है। कॉपरनिकस एटमॉस्फेयर ऑब्जर्वेशन सर्विस से ओजोन छेद पर निगरानी किया जा रहा था। इस ओजोन छेद की पहचान वैज्ञानिकों ने पहली बार मार्च 2020 में की थी, या उपर्युक्त सभी? तो इसका जो आंसर होगा वो है उपर्युक्त सभी। ऑप्शन नंबर एक, दो, तीन, ये तीनों सही हैं। ठीक है, कॉपरनिकन एटमॉस्फेयर ऑब्जर्वेशन सर्विस मतलब C A M S, Copernic Copernican atmosphere observation service से ओजोन छेद पर निगरानी कर रहे वैज्ञानिकों ने घोषणा किया है कि उत्तरी ध्रुव में बना ओजोन छेद अब पूरी तरह से बंद हो गया है। उनके द्वारा बताया गया कि आर्कटिक के ऊपर एक मिलियन वर्ग किलोमीटर में फैली ओजोन परत में सबसे बड़ा छेद हुआ था, जो असामान्य वायुमंडलीय परिस्थितियों के कारण अब बंद हो गया है। इस ओजोन छेद की पहचान वैज्ञानिकों ने पहली बार मार्च 2020 में किया था। ठीक है, अब ओजोन के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं, आखिर ओजोन है क्या?
ओजोन गंधयुक्त गैस होती है जो हल्के नीले रंग की होती है। ओजोन परत में ओजोन गैस की मात्रा अधिक पाई जाती है। ओजोन ऑक्सीजन का ही एक प्रकार है और इसे ओ थ्री सिंबल के संकेत से प्रदर्शित करते हैं। ऑक्सीजन के जब तीन परमाणु आपस में जुड़ते हैं तो ओजोन परत का निर्माण होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में चर्चा में रहे बर, बर्बेरिन क्या है? यह है अल्जाइमर अवरोधक। ठीक है, क्या है? अल्जाइमर अवरोधक। Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research, Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research ने के वैज्ञानिकों ने अल्जाइमर अवरोधक आधारित बर्बेरिन विकसित किया है। बर्बेरिन ये जो है ये एक औषधि है जिसका उपयोग अल्जाइमर अवरोधक के रूप में किया जा रहा है। ठीक है, Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research के वैज्ञानिकों ने प्राकृतिक उत्पाद आधारित अल्जाइमर अवरोधक बनाने के लिए भारत एवं चीन में पाए जाने वाले आइसोक्विनोलिन, कौन सा आइसोक्विनोलिन प्राकृतिक उत्पाद बर्बेरिन का चयन किया। Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research के वैज्ञानिकों का यह शोध वैज्ञानिक पत्रिका में प्रकाशित किया गया है, जिसमें यह कहा गया है कि भारत और चीन में जो पाए जाने वाले आइसोक्विनोलिन हैं उसके प्राकृतिक उत्पाद जो बर्बेरिन का उसी हिसाब से चयन किया गया है। ठीक है, हाल ही में पीटरबर्ग जलवायु संवाद के ग्यारहवें सत्र की मेजबानी किस देश ने की? मेजबानी की है जर्मनी ने। ऑप्शन नंबर चार। भारत ने पीटरबर्ग जलवायु संवाद के ग्यारहवें सत्र में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भाग लिया। केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने पहले वर्चुअल पीटरबर्ग जलवायु संवाद में भारत का प्रतिनिधित्व किया। इस संवाद की मेजबानी जर्मनी ने की तथा इसकी सह अध्यक्षता ब्रिटेन ने किया। ठीक है, पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय में जो राज्य मंत्री हैं वो हैं बाबुल सुप्रियो, और केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री कौन है? प्रकाश जावड़ेकर, जो कि हमने अभी बताया। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 की मेजबानी भारत से छीनकर किस देश को सौंप दी गई है? यह सौंप दी गई है ऑप्शन नंबर एक सर्बिया को। ठीक है, पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 की मेजबानी भारत से छीनकर सर्बिया को सौंप दी गई है। अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ ए आई बी ए अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ ने 2017 में भारत के साथ किए हस्ताक्षरित जो हस्ताक्षरित समझौते को रद्द कर दिया है। इसके अलावा अब भारत को 500 यूएस डॉलर का रद्दीकरण शुल्क भी देना होगा। अब बात आई है अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की, ए आई बी ए की, ठीक है। तो इसकी स्थापना हुई थी 1946 में और इसका मुख्यालय है लॉजेन में। लॉजेन कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में, ठीक है। और इसके अध्यक्ष कौन है? अध्यक्ष हैं मोहम्मद मोसा हसैन, ठीक है, मोहम्मद मोसा हसैन। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया गया? यह मनाया गया 29 अप्रैल को। ऑप्शन नंबर तीन सही है। अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस 29 अप्रैल को मनाया गया। प्रत्येक वर्ष विश्व स्तर पर 29 अप्रैल को इंटरनेशनल डांस डे यानी अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस मनाया जाता है। इस दिन की शुरुआत यूनेस्को की कला प्रदर्शन के प्रमुख भागीदार अंतर्राष्ट्रीय रंगमंच संस्थान इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय रंगमंच संस्थान की नृत्य समिति द्वारा की गई। अंतर्राष्ट्रीय रंगमंच की जो संस्थान है इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 1948 में और इसका मुख्यालय है पेरिस में। कहाँ पर? पेरिस में। और पेरिस कहाँ पर है? फ्रांस, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, हाल ही में पद्मश्री से सम्मानित किस मशहूर बॉलीवुड अभिनेता का निधन हो गया? ये निधन हो गया इरफान खान। ऑप्शन नंबर तीन सही है। पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित बॉलीवुड अभिनेता इरफान खान का निधन हो गया है। साल 2018 में न्यूरो एंडोक्राइन कैंसर का पता चलने के बाद उनके स्वास्थ्य में लगातार गिरावट आ रही थी। उन्होंने अपने लगभग तीन दशक से अधिक लंबे करियर में 50 से अधिक भारतीय फिल्मों और कई अंतर्राष्ट्रीय फिल्मों भी में भी अभिनय किया था। इरफान खान को 2011 में कला और सिनेमा में दिए गए उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए भारत सरकार द्वारा पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, निधन हुआ है ग्रैमी पुरस्कार के नॉमिनेटेड होने वाले सिंगर ट्रॉय स्नेड की और दूसरे हैं लिवरपूल के पूर्व खिलाड़ी माइकल रॉबिन्सन की। इन तो इन दोनों के बारे में जानते हैं। ये रहे सिंगर ट्रॉय स्नेड, इनका हाल ही में निधन हुआ है। ये ये कौन थे? ये ग्रैमी पुरस्कार के लिए नॉमिनेटेड होने वाले सिंगर थे। ग्रैमी पुरस्कार के लिए नॉमिनेटेड किए जाने वाले संगीत गायक ट्रॉय स्नेड का कोरोना वायरस के कारण इनकी निधन हो गया। ठीक है, ट्रॉय स्नेड को यूथ फॉर क्राइस्ट के 1999 के एल्बम हायर के लिए ग्रैमी पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया था, ठीक है। और ये है माइकल रॉबिन्सन। ये कौन है? Michael Robinson. Liverpool Liverpool के पूर्व स्ट्राइकर माइकल रॉबिन्सन का निधन हो गया है। उनका जन्म 12 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को इंग्लैंड के लीसेस्टर में हुआ था। उन्होंने इंग्लैंड में पांच क्लबों के लिए लगभग 300 से अधिक आधिकारिक मैच खेले, जिसमें लिवरपूल भी शामिल है, ठीक है। तो आज से जितने भी इम्पोर्टेंट और फैक्ट क्वेश्चन बन सकते थे उनको हमने कवर कर लिया है। तो आशा करते हैं आपको ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।